महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, पूजनीय पंडित जी ने अपनी शिव महापुराण कथा में एक उपाय बताया है जिसे हमें सोमवार के दिन करना है। यदि किसी व्यक्ति को अपने जीवन में मान सम्मान, यश की प्राप्ति नहीं हो रही है, बहुत प्रयास और कड़ी मेहनत के बाद भी उसे अपने कार्यस्थल पर यश और घर में सम्मान प्राप्त नहीं हो रहा है, यही नहीं बल्कि वह किसी परीक्षा में बैठ रहा है, किसी इंटरव्यू में बैठ रहा है, किसी कार्य में सफलता के लिए या फिर किसी मीटिंग के लिए जा रहा है, उसमें वह सफल होना चाहता है, तो उसे यह उपाय अवश्य ही करना चाहिए। क्या उपाय बताया है पूजनीय पंडित जी ने, आप विस्तार से समझ लीजिए। आपको क्या करना है, आपको सोमवार के दिन बेलपत्र के पेड़ के नीचे, बेलपत्र के वृक्ष के नीचे आपको हल्दी से शिवलिंग बनाना है। आपको हल्दी से शिवलिंग बनाने हैं। हल्दी पिसी हुई हल्दी ले लें, उससे छोटा सा आप शिवलिंग बना लें और उसी बेलपत्र के पेड़ के नीचे स्थापित करके शिवलिंग की पूजा अर्चना करें और उसी हल्दी से अपने कंठ पर आप तिलक करें, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो। मान सम्मान के लिए, अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए उन्हीं के हल्दी से आप अपने कंठ पर तिलक करें और भोलेनाथ से प्रार्थना करें कि आपकी जो भी मनोकामना है वह वह पूर्ण करें। ऐसा आप करते हैं और उसके बाद जब आपकी पूजा संपन्न हो जाए, उसके बाद वहीं पर उनका विसर्जन कर दें। जल से उस शिवलिंग का आप विसर्जन कर दें। जब आप उन पर जल डालेंगे तो वह विसर्जित हो जाएंगे। यह उपाय आपको मात्र करना है, जिससे आपको अपने जीवन में यश की प्राप्ति होगी, मनोकामना पूर्ण होगी और कार्य में सफलता प्राप्त होगी। आपके कार्यस्थल में भी आपका मान सम्मान बढ़ेगा, आपके कार्य में आपकी बढ़ोतरी होगी, आपके व्यापार चार गुना बढ़ेगा। आपने यह उपाय मैं समझती हूँ कि समझ लिया होगा। अगर यह उपाय आपको समझ में आया हो, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। कमेंट बॉक्स में Shree shivay namastubhayam लिखना ना भूलिएगा। चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव।